जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। योगी महाराज का loudspeaker मॉडल इस समय काफ़ी चर्चाओं में है। उस तरह नहीं जिस तरह से केरल का कोविड मॉडल था, हालांकि वो तो बाद में फेल हो गया था, पर यहाँ पर बाबा का जो loudspeaker मॉडल है वो काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल होता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल loudspeaker का जो पूरा विवाद है वो महाराष्ट्र से शुरू हुआ था, जहाँ पर राज ठाकरे ने आह्वान किया था कि भाई अगर loudspeaker नहीं हटे तो हनुमान चालीसा का भी पाठ किया जाएगा। हालांकि वहाँ पर अब काफ़ी उठापटक चल रही है। ऐसे में सबकी नज़र यूपी की तरफ इसलिए जा रही है क्योंकि यूपी में भी loudspeaker को लेकर कार्रवाई की जा रही है, लेकिन वहाँ पर किसी भी प्रकार का हल्ला नहीं हो रहा और सारी की सारी चीज़ें काफ़ी शांतिप्रिय तरीके से की जा रही हैं। अगर हम बात करें जो नियम है उनकी, तो जो डेसिबल की बात की जा रही है कि भैया 45 से 55 डेसिबल के आसपास ही आप आवाज़ रख सकते हैं loudspeaker की, उसके ऊपर नहीं बढ़ा सकते। अगर आप उसके ऊपर बढ़ाते हैं तो आपके ऊपर दंडात्मक कार्रवाई होगी। तो उस आवाज़ की अगर हम बात करें तो आप उस आवाज़ को ऐसे समझना होगा कि जो हमारे घर का एक घरेलू मिक्सर ग्राइंडर होता है वो अपनी पूरी आवाज़ में जितनी आवाज़ करता है उतनी वॉल्यूम आप रख सकते हैं। मोटी मोटी बात अगर कहें तो आपका जो परिसर है, जो आपका प्रांगण है, उसके बाहर आपकी ध्वनि नहीं जानी चाहिए। अब यूपी में क्या हो रहा है भाई, यूपी में कुछ ऐसा हो रहा है कि बिना भेदभाव के, बिना धर्म को देखे सभी के ऊपर loudspeaker को लेकर कार्रवाई की जा रही है। तो ऐसे में आप लोगों को परेशान नहीं कर रहे हैं, बल्कि लोगों के सामने एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं। कोई ये नहीं कह सकता कि तुमने हमारे साथ ये किया, उसके साथ क्यों नहीं किया। तो जरा समझ लेते हैं कैसे योगी मॉडल इतना सक्सेसफुल होता जा रहा है। महाराष्ट्र से शुरू हुए loudspeaker विवाद ने जैसे ही उत्तर प्रदेश में एंट्री ली, सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने एक्शन में आते हुए loudspeaker को सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश के अनुसार बजाने का फरमान जारी कर दिया। सीएम योगी का आदेश आते ही प्रशासन एक्टिव हुआ और अब तक करीब पैंतालीस हजार loudspeaker हटाए जा चुके हैं। वहीं करीब साठ हजार loudspeaker की आवाज़ों को सुप्रीम कोर्ट के निर्देशानुसार धीमा कर दिया गया है। पूरे देश में अभी अपने जैसा ही एक मामला होगा जहां पर मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा जैसे धार्मिक स्थलों ने खुद ही आगे आकर योगी सरकार के इस आदेश का पालन किया है। आसान शब्दों में कहा जाए तो योगी सरकार के loudspeaker मॉडल को हर धर्म के गुरुओं और आलिमों का भी सहयोग मिल रहा है। अधिकांश जगहों से अवैध loudspeaker खुद ही हटा दिए गए हैं। सीएम योगी ने कुछ साल पहले सबसे संवेदनशील प्रदेश कहे जाने वाले यूपी में अपने loudspeaker मॉडल को शांति से लागू कर दिया है। इतना ही नहीं, सीएम योगी के loudspeaker मॉडल की तारीफ महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के अध्यक्ष राज ठाकरे ने भी की है। इस कंडीशन में सवाल उठना लाजमी है कि योगी का loudspeaker मॉडल पूरे देश में क्यों लागू किया जाना चाहिए। देखिए, सीएम योगी आदित्यनाथ के loudspeaker मॉडल की सबसे बड़ी बात यह है कि इस आदेश को अमल में लाने के दौरान किसी भी तरह का कोई भेदभाव नहीं किया गया। पहले सीएम योगी ने धार्मिक स्थलों में लगे लाउडस्पीकरों की आवाज़ को परिसर तक ही सीमित करने का आदेश दिया। उसके बाद मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारों पर लगे loudspeaker को हटाने का काम शुरू किया गया। योगी आदित्यनाथ की हिंदुत्व के फायर ब्रांड नेता की छवि भी इस loudspeaker मॉडल के आड़े नहीं आई। आसान शब्दों में कहा जाए तो तेज आवाज में बजने वाला कोई भी loudspeaker हो, फिर चाहे वो मंदिर का हो या मस्जिद का, योगी सरकार के प्रशासन ने उसे नहीं बख्शा। loudspeaker मॉडल की कार्रवाई में केवल मुस्लिमों को ही निशाना नहीं बनाया गया, जैसा कि आमतौर पर विपक्षी दल कहते नजर आते हैं।
इस कार्रवाई के बाद समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव खुद मीडिया से ये कहते नजर आए कि खुद को हिंदुओं की सरकार कहने वाली भाजपा की योगी सरकार में मंदिरों के loudspeaker भी हटाए जा रहे हैं। ये कैसे हिंदुओं की सरकार हो सकती है? वैसे अखिलेश यादव का ये बयान उनकी सियासी छटपटाहट को साफ दिखाता है कि अपनी सरकार के कार्यकाल के दौरान वे ऐसे फैसले लेने से बचते रहे, लेकिन सीएम योगी आदित्यनाथ ने सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश का पालन बिना किसी बवाल के करवा दिया। जबकि इस बात की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता कि ऐसे आदेशों पर कुछ साल पहले तक अमल करवाने से पहले प्रशासन भी दस बार सोचता था, लेकिन योगी सरकार के आदेश के बाद कहीं से किसी तरह की अप्रिय घटना की खबर सामने नहीं आई। योगी आदित्यनाथ ने loudspeaker मॉडल को लागू करने के दौरान धर्म के मसले पर दो टूक शब्दों में कहा था कि धर्म व्यक्तिगत आस्था का विषय है, सरकार सभी धर्मों का सम्मान करती है, लेकिन इसका भद्दा प्रदर्शन कर दूसरों को परेशान करना स्वीकार नहीं किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों की अवहेलना करते हुए सार्वजनिक, निजी, रिहायशी स्थानों पर लोग तेज आवाज़ में जमकर loudspeaker इस्तेमाल करते थे। हाल में ही में नोएडा की एक सोसाइटी में एक शख्स के साथ loudspeaker की आवाज़ को कम करने को लेकर हाथापाई की खबर भी सामने आई थी। लेकिन योगी आदित्यनाथ के इस loudspeaker मॉडल की वजह अब संभव है कि इस तरह की घटनाओं पर पूरी तरह से रोक लग जाएगी। साथ ही बच्चों की परीक्षाएं, गंभीर रोगियों और आमतौर पर तेज़ आवाज़ से होने वाली समस्याओं से भी निजात मिलेगी। अब कम से कम उम्मीद की जा सकती है कि सभी धर्मों के लोग सुप्रीम कोर्ट की ओर से जारी किए गए नियमों को मानेंगे। वैसे भारत में लोग बिना किसी डर के कोई भी काम नहीं करते हैं, तो योगी आदित्यनाथ को अपने loudspeaker मॉडल में त्वरित कार्रवाई के आदेश को भी जोड़ना चाहिए, जिससे कि लोगों में कार्रवाई का डर बने। वरना जब लोगों के खिलाफ मोटर व्हीकल एक्ट में भारी जुर्माना राशि देने का प्रावधान नहीं आया तो लोगों ने प्रदूषण जैसी छोटी सी जांच के लिए भी कभी खुद को नहीं सोचा। वैसे सीएम योगी के loudspeaker मॉडल के आने से हर धर्म, जो कि आज प्रदर्शन का जरिया बन चुका है, इसके लोगों के बीच एक संदेश जा चुका है कि कार्रवाई सब पर होगी और एक जैसी होगी। बिना किसी भेदभाव के हर धर्म के लोगों पर कार्रवाई कर योगी आदित्यनाथ सरकार ने loudspeaker मॉडल को सफल साबित किया है। देश के सभी राज्यों में इसी तरह से loudspeaker के खिलाफ कार्रवाई से आपसी सहयोग और सद्भाव को बढ़ावा दिया जाएगा। देश में आज जिस तरह से हिंदू मुस्लिम राजनीति का माहौल है, उसको देखते हुए कहा जा सकता है कि loudspeaker मॉडल हिंदू मुस्लिम के बीच बढ़ती दूरी को मिटाने का एक अहम टूल साबित हो सकता है। वहीं इस loudspeaker मॉडल के जरिए ध्वनि प्रदूषण को भी कम करने में काफ़ी मदद मिलेगी। तो ऑल इन ऑल बात यह है कि भैया योगी जी का जो loudspeaker मॉडल है वो हिट हो चुका है और हम तो यही चाहेंगे कि भैया इसको पूरे देश में लागू किया जाए, जिससे कि किसी भी प्रकार की अप्रिय घटना भी ना हो और काम भी हो जाए। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताएं। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।